असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे तो जनाप भी बिल्कुल ठीक से शुकर अलहम्दलेला और आज हम यहां पर बनाने वाले माश किदार फ्राय जो के बिल्कुल लाइक होटल जैसी बनाएंगे लेकिन हलका सा थोड़ा सा डिफरेंस र आदा शीकि नहीं पसंदाना तो कोई जबरदस्ठी यह सबसे पहले हम ने माश की दाल लेनी है इसको सब्से पहले क्लीन करना है फिर आपने उसको दो लेना है और सोक कर देना, कम से कम भी बहुत जादा नहीं, आदे गंटी के लिए आपने इसको भिगो के रख देना है, ठीक है, बारी आ जाती है, मिसमें क्या-क्या मसाले के लिए सबजी यूज़ करेंगे, और सबसे पहले तो प्यास जाएगा, टेमाटर जाएगा, और टेमाटर के जिसी जबान लड़कियों के कहा जाता है, हावे है तो है, भई, क्या कर सकते है, तो और प्यास जो है ना, वो कह रहे है, साओधी अरब में बहुत सथा महेंगा हो गया, भई, प्यास, मतलब अब प्यास भी बंदा ना डाले, मतलब क्या हाँ दो गई है, वो लोग कह रहे ह मैथड है मेरी प्रेसिपी का, जरूर देखिएगा, लाल को हमने पैन में डालना है, उसके बाद बॉइल आने के बसके पर एक जाग आ जाते है, वाइट कले की, ये लेयर आपने हटा देनी है, रिमूफ कर देनी है, जो बिग्नर्स हैं, उनको छोटी-छोटी टिप्स और इसका नहीं मालूम होता है, जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं, इसके दर हमने हरी मिर्चे डाल देनी है, दो से तीन काटकर, भल्दी डाल देनी है, और नमक डाल देना है, ये तीन चीज़ए डाल कर हलका सा मिक्स करणा है, और इसको आपने नार्मल आज़ और हल लेना है अलग से ओile तक रीबन एक कप के बराबर लेना है ठीक है? और इसमें आपने डाल देनीए एक दर्मियाने साइज की छोटी प्यास डाल देनीए हलका से stir करना है प्यास को उसके साथ हमने जूलेन बारी कटी अद्रग भी आइट कर देनी है इसके साथ ही तो टेस्ट बहुत जादा अच्छा आता है इसमें टिमार्टर आइट कर देंगे दो अधर तेर्मियाने साइस के जिसको हमने यहां पे आँच को तेज रखना है अप साले को भूल लेना है हलका सा दो चमट जितना पानी एट करना है कि मसाला जले नहीं और फेर हमने जो दाल को बॉइल किया था ऐस इस पानी के समयंत ही हमने इसके एक कर देना कर दिक है वो आमने उसको वेस्त नहीं करना है दर्मियानि अच पे हमने इसको कॉण़ कर हालका सा मिक्स करना है गवर कर दिना है गरम गरम दुपहर के टाइम पर सबसक्ता है यह अधर लगता है और यह फिन आप है और